नमस्कार मेरे प्यारे देशवासियों, आप सभी को बहुत बहुत बधाई हो। हिंदुस्तान में जो विकास पैदा हुआ है और जिन जिन को विकास मिल चुका है उनको मेरी तरफ से बहुत बहुत बधाई हो। लास्ट कुछ टाइम में मैंने कोई वीडियो पोस्ट नहीं की क्योंकि मैं नहीं चाहता था कि आ, लोगों को लगे कि मैं सिर्फ एंटी मोदी हूँ या एंटी बीजेपी हूँ। मैं सिर्फ और सिर्फ पॉइंट्स पे बात करना चाहता हूँ हमेशा। पर कुछ लोगों को लगता है कि मैं एंटी मोदी हूँ तो शायद पॉइंट्स पे बात करना एंटी मोदी और एंटी बीजेपी अपने आप ही बना देता है। तो सबसे पहले तो मैं उन सबको बधाई दूंगा जो पिछले कुछ दिनों में विकास ढूंढ रहे थे और योगी आदित्यनाथ के मुख्यमंत्री बनते ही उन्हें विकास मिल गया है। तो अगर यही विकास है तो उन्हें हर बार मिलना चाहिए। लास्ट कुछ टाइम में मैंने अपने काफ़ी मित्रों से बात की और मैं देख रहा हूँ कि जो इंडिया का माहौल है वो हिंदू वर्सेस मुस्लिम बहुत ज़्यादा हो चुका है। जो जहर है जो आर एस एस फैलाना चाहती थी उसमें काफ़ी हद तक वो कामयाब है। रिसेंटली कुछ दिनों पहले की बात है, मैं अपने एक मित्र से बात कर रहा था तो मैंने उनसे बड़े प्यार से पूछा, मैंने कहा चलो मान लेते हैं मोदी जी हिंदुस्तान के सबसे बेस्ट प्राइम मिनिस्टर हैं और उनके जैसा कोई नहीं। और उसके बाद मैंने उनसे पूछा कि क्या तीन साल में कोई एक काम बता पाएंगे जो मोदी जी ने किया है जिसका फ़ायदा आम जनता को, आपको, आपके पड़ोसियों, किसी को एक को अगर फ़ायदा हुआ है? तो उसका जवाब आया कि मोदी जी हिंदू सम्राट हैं, हमारे वो जो भी करें पर मुस्लिम तुष्टिकरण नहीं करेंगे। उसने जो मैसेज मुझे दिया वो काफ़ी बड़ा था, लेकिन उसमें कहीं पर भी किसी एक काम का जिक्र नहीं था। तो इससे पता लगता है कि हिंदुस्तान में जो यूथ है उसकी मेंटालिटी इस समय क्या सोच रही है। हिंदू मुस्लिम से बढ़कर उनके पास कुछ नहीं है। आ, सभी विकास की बातें करते हैं, सिक्योरिटी, फीमेल सिक्योरिटी की बातें कर रहे हैं। तो बहुत ही दकियानूसी सवाल लगता है ऐसी गवर्नमेंट से जिसके नेता रेप को बढ़ावा देते हैं। जैसे योगी आदित्यनाथ ने कहा था मुजफ्फरनगर के बाद कि 2013 में अगर कोई वोट देने मुस्लिम जाए तो उनकी महिलाओं का रेप करो, और एक भाषण में उन्होंने कहा कि अगर लाश के साथ भी रेप करो। तो मैं बिल्कुल सहमत हूँ, ये लोग बिल्कुल बहुत बढ़िया सुरक्षा देने वाले हैं आपको। जो विकास की बातें करते थे उनके जो चेहरे से नकाब है वो hindutva का उठ गया है। तो सबसे पहले तो बधाई देना चाहूँगा हिंदू महासभा के लोगों को और hindutva के एजेंडे को आगे ले जाने वाले, जो कि सिर्फ और सिर्फ खाई बढ़ाना जानता है, हिंदू मुसलमान सिख और ईसाइयों में लड़ाई और दंगे कराना जानता है। तो मेरे हिसाब से जो ये डिसीज़न मोदी साहब का है कि यूपी में आदित्यनाथ को सीएम बनाएँ तो ये 2019 की तैयारी है ताकि उससे पहले हिंदू और मुस्लिम में कुछ दंगे कराए जाएँ। उन दंगों के बाद हिंदू वोट्स को लिया जाए और मुस्लिम वोट ना भी आए तो कोई फ़र्क नहीं है। तो ओवरऑल अगर हम समझें तो ये सिर्फ वोट की राजनीति है जो कि हमेशा से चलती आई है। कुछ लोग जो हैं वो हर चीज़ में कहते हैं कि कांग्रेस ने क्या किया, उन्होंने मुस्लिम्स को बढ़ाया, उन्होंने दंगे कराए। तो आ, मोदी साहब और उनका जो एजेंडा है वो धीरे धीरे सामने आ रहा है, जो कि इंडिया को हिंदू तालिबान बनाना चाह रहा है, जहाँ पर बोलने की आज़ादी ना हो, जहाँ पर कोई भी अगर आ, सही क्वेश्चन पूछे तो उसको देशद्रोही करार दिया जाए, उसको कहा जाए पाकिस्तान भाग जाए, उसको पाकिस्तान का एजेंट कहा जाए। बल्कि ये लोग भूल जाते हैं कि बीजेपी एमपी के जो IT cell के ध्रुव सक्सेना और जो बीजेपी मेंबर हैं उनका आईएसआई के साथ लिंक निकला है, जो कि मीडिया ने दबा दिया। उनके पूरे लिंक थे आईएसआई के साथ, पाकिस्तानी गुप्तचर विभाग के साथ, और यहाँ की रिपोर्ट्स वो वहाँ पहुँचाते थे। शायद यही कारण है मोदी जी ने पाकिस्तानी आईएसआई को बुलाया था पंजाब में जब वहाँ पर एक अटैक हुआ था, ताकि एजेंट के थ्रू नहीं सीधे आईएसआई को ही हम मौका दें। बाकी बातें तो बहुत आती हैं दिल में, पर मैं जब बोलने लगता हूँ तो शायद मेरे जो वर्ड्स हैं उसको सह सह नहीं कर पाते, उनको बयान नहीं कर पाते। हिंदुस्तान जो कि एक प्रोग्रेसिव कंट्री है, प्रोग्रेसिव कंट्री थी, एक तरीके से खाई में जा रहा है। हमने हिटलर को चुना, मोदी जो कि सिर्फ और सिर्फ हिंदू राष्ट्रवाद की बातें करता है और लोगों के बीच में शमशान और कब्रिस्तान दे रहा है। और I hope कि यूपी में हिंदुओं को कब्रिस्तान और शमशान घाट की अब कमी ना पड़े। आने वाले दंगे आने वाले हैं 2019 से पहले, तो मैं गॉड से और भगवान से प्रेयर करूंगा कि किसी को शमशान की कमी ना महसूस हो और कब्रिस्तान की कमी महसूस ना हो। Vikas ka rath जो है वो hindutva के gadde में घुस चुका है और आज का पढ़ा लिखा यूथ उसको समझ नहीं आ रहा है कि वो किसका साथ दे। अगर वो न्यूट्रल बात करता है तो उसे भारत विरोधी या फिर मुस्लिम तुष्टिकरण करने वाला कहा जाता है। अगर आप अंधे होकर hindutva की बात करें, चाहे आप महिलाओं से रेप की बात करें, चाहे आप मुस्लिम्स को मारने की बात करें, चाहे आप माइनॉरिटी को दबाने की बात करें, तब आपको देशभक्त समझा जाएगा। जो बीजेपी इस समय कर रही है, आप समझिए, बीजेपी का हेड अमित शाह, जो तड़ी पार है, महिलाओं की जासूसी कराने का आरोपी, गुजरात में दंगों का आरोपी। मोदी हिस्ट्री गवाह है, प्रूफ हो ना हो पर सब जानते हैं कि उसकी सच्चाई क्या है। आदित्यनाथ हेट स्पीच देने में मशहूर है, बिल्कुल क्लियर है कि वो हिंदू मुद्दों को आगे बढ़ाकर हिंदुस्तान को गर्त में ले जाने के लिए राजी है। अब इन्होंने तेजिंदर पाल Singh बग्गा को स्पोक्स पर्सन बनाया है, जो कि महिलाओं के साथ अभद्र व्यवहार करता है, उनको गाली गलौज करता है। तो निहाल चंद जो रेप का आरोपी है, और भी कई एग्जाम्पल्स हैं, पर ये रिसेंटली जो सामने आए हैं। तो जनता से तो मैं यही कहूँगा कि इस समय मोदी के ख़िलाफ़ कोई लीडर नहीं है और जब तक वो जीत रहा है सभी उनके गुण गा रहे हैं, पर ये जो आग आप बाहर लगा रहे हो, ये स्लोली आग आपके घर तक पहुंच सकती है। महिलाएं आपकी भी सेफ नहीं रहेंगी। महिलाएं जो हैं, अगर आज आप आदित्यनाथ के कहने पे मुस्लिमों के साथ कर रहे हैं, कल को यही आदित्यनाथ जो अपनी माँ बहन को छोड़कर आया हुआ है, ये आपकी माँ बहन पे भी आएगा। जो जिस तरीके से आप बीजते हैं, आप उसी तरीके से फसल काटते हैं, ये बहुत पुरानी कहावत है। अब जो सही है उसका साथ दीजिए। सिर्फ हिंदू हूँ या मुस्लिम हूँ या मैं सिख हूँ या ईसाई हूँ, ये गाना गाने से देश को डेवलपमेंट नहीं मिलेगा, देश में एक जो इकोनॉमिकल ग्रोथ है वो नहीं आएगी, यहाँ तक कि आपका घर भी नहीं चलेगा। आप अपने आप को कितना महान कहते रहे और हमारा पुरातन में जी hindutva इतना महान था, जहाज की खोज हमने की और ऑपरेशंस हमने किए, तो आज आप धक्के नहीं खा रहे होते फ्रांस में और राफेल डील के लिए या फिर ऑपरेशंस डॉक्टर्स के लिए आप धक्के नहीं खा रहे होते। जो आज है, हमें आज पे बात करनी चाहिए कि आपको सड़क की ज़रूरत है, आपको एजुकेशन सिस्टम की ज़रूरत है। आप अपने बच्चों को एजुकेशन में ये पढ़ाना पसंद नहीं करेंगे कि राम ने एक तीर मारा और दस निकले और रावण के वध हो गए और उसकी सेना को हरा दिया। आप उसको ये सिखाना चाहेंगे कि कल को वो जॉब उसको मिले और जॉब के बाद वो कमाई करे, अपने घर को चलाए, अपने बीवी बच्चों का ख्याल रखे। आप उन किसी को भी ये नहीं कहना चाहेंगे कि पुष्पक विमान में सीता जी को उड़ाकर रावण ले गया और वापस आया। हिस्ट्री जानना ज़रूरी है, सच हिस्ट्री हो, झूठ हो, माइथोलॉजी हो, असली हो, नकली हो, उस पर नहीं जा रहा मैं। आप उसको ये नहीं कहेंगे कि उस समय जहाज़ उड़ते थे, उसको बच्चों को ये पढ़ाएंगे कि अब जहाज़ कैसे उड़ाने हैं। आप आज की बात कीजिए, आपके रोड्स ख़राब हैं, आपके यहाँ हॉस्पिटल्स नहीं हैं, आपकी जो एजुकेशन सिस्टम है वो बिल्कुल पैथेटिक हो रही है। आपको सिर्फ और सिर्फ नौकर बनाया जा रहा है, ना कि आपको इनोवेशन सिखाया जा रहा है। तो दोस्तों, इन चीज़ों पे गौर रखिए और जो आपको ये चीज़ दे सके या जिस पे आपको यकीन है, या खुद इलेक्शन लड़िए, आप आगे बढ़िए, लेकिन अंधभक्त मत बनिए। धन्यवाद।